उबध्या का दर्शन हम लोगों ने यहवा की ओर से समाचार सुना है और एक तूत अन्य जातियों में यह कहने को भेजा गया है कि उठो हम उससे लड़ने को उठे मैं तुम्हें जातियों में छोटा करता हूँ तू बहुत तुच्छ गिना जाएगा हे पहाडों की दरारों में बसने वाले हे उचे स्थान में रहने वाले तेरे अभिमान ने तुझे दोका दिया है तू तो मन में कहता है कि कोन मुझे भूमी पर उतार देगा परन तू चाहे तू उकाप की नाई उचा उड़ता हो बरन तारांगन के बीच अपना गोसला बनाए हो तो भी मैं तुझे वहां से नीचे गिराऊंगा यहवा की यही वानी है यदि चोर डाको रात को तेरे पास आता हाई तू कैसे मीटा दिया गया है तो क्या वे चुराय हुए धन से तुप्त होकर चले न जाते और यदि दाक के तोड़ने वाले तेरे पास आते तो क्या वे कहीं कहीं दाक न छोड़ जाते परन्तु एसाव का जो कुछ है वह कैसा खोच कर निकाला गया है उसका गुप्त धन कैसे पता लगा लगा कर निकाला गया है जितनोंने तुझसे वाचा बांधी थी तुझ पर प्रबल हुए है और जो तेरी रूटी खाते है वे तेरे लिए फंदा लगाते है उसमें कुछ समझ नहीं है यहवा की यहवानी है कि क्या मैं उस समय एदों में से बुद्धिमानों को और एसाव के पहाड में से चतुराई को नाश न करूँगा और हे तेमान तेरे शूरवीर का मन कच्चा हो जाएगा और यह एसाव के पहाड पर का हरे एक पुरुष घात होकर नाश हो जाएगा हे एसाव उस उपद्रों के कारण जो तुने अपने भाई याकुप पर किया तु लज्जा से ढपेंगा और सदा के लिए नाश हो जाएगा जिस दिन परदेश लोग उसकी धनसंपत्ती छिन कर ले गए और बिराने लोगों ने उसके फाटकों में सिगुसकर यरुष लेम पर चित्री डाली उस दिन तु भी उनमें से एक सा हुआ परंतु तुझे उचितन था कि तु अपने भाई के दिन में अर्थात उसके विपत्ती के दिन में उसकी ओर देखता रहता और यहुदियों के नाश होने के दिन उनके उपर आरंद करता और उनके संकट के दिन बड़ा बोल बोलता तुझे उचितन था कि मेरी पजा की विपत्ति के दिन तु उसके फाटक से गूसता और उसकी विपत्ति के दिन उसकी दुर्दशा को देखता रहता और उसकी विपत्ति के दिन उसकी धनसंपत्ति पर हाथ लगाता और तिर मुहाने पर उसके भागने वालों को माल डालने के लिए खड़ा होता और उसके संक्रट के दिन उसके बचेहों को पकड़ा देता क्योंकि सारी अन्यजातियों पर यहवा के दिन का आना निकठ है जैसा तुने किया है वैसा ही तुझ से भी किया जाएगा तेरा व्यवहार लड़कर तेरी ही सिर पर पड़ेगा जिस प्रकार तुने मेरे पवित्तर परवत पर पिया उसी प्रकासे सारी अन्यजातिया लगातार पीती रहेगी बरन वे सुकर सुकर कर पीएगी और ऐसी हो जाएगी मनों कभी हुई ही नहीं उस समय सियोन परवत पर बचे हुए लोग रहेंगे और वह पवित्र स्थान ठहरेगा और याकुप का घराना अपने निजभागों का अधिकारी होगा और याकुप का घराना आग और यूसुप का घराना लव और एसाव का घराना खुंटी बनेगा और वे उनमें आग लगाकर उनको भस्म करेंगे और एसाव के घराने का कोई न बचेगा क्योंकि यहुआ ही ने ऐसा कहा है और दक्षिन देश के लोग एसाव के पहाड के अधिकारी हो जाएगे और नीचे के देश के लोग पलिश्टियों के अधिकारी होंगे और यहुदी, एप्रेम और साम्रिया के देहात को अपने भाग में लेंगे और बिन्यमिनी गिलात का अधिकार होगा और इस्राइलियों के उस दल में से जो लोग बंधुआए में जाकर कनानियों के बीच सारपत तक रहते है और यरिश्ली मियों में से जो लोग बंधुआए में जाकर सपाराद में रहते है वह सब दखिन तेश के नगरों के अधिकारी हो जाएंगे और उद्धार करने वाले एसाव के पहाड का न्याय करने के लिए सियोन परवत पर चढ़ जाएगे और राज यहवा ही का होग जाएगा